हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम फिर से हाजिर है आपके सामने एक नई वीडियो लेकर। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले staircase timer वायरिंग के बारे में। तो ये staircase timer क्या होता है दोस्तों, ये एक प्रकार का दोस्तों timer होता है जो आपके स्टार डेल्टा में timer यूज किया जाता है, उसी प्रकार का timer रहता है, लेकिन ये हमारे सिंगल फेस में जो हमारे मकानों में या घरों में यूज किया जाता है। तो इसका हमारा पास कहाँ पर यूज किया जाता है, इसका हम आपको उदाहरण देते हैं। जैसा आपका तहखाना हो गया, या फिर आपका कॉरिडोर हो गया, या फिर आपका दमदमा हो गया, जहां पर आप टू वे वायरिंग करते हो तो उसकी जगह पे आप इस timer से वायरिंग कर सकते हो। यानी कि आप टू वे वायरिंग में क्या होता है दोस्तों, आप नीचे से बल्ब चालू करते हो, फिर आप जब दमदमे के ऊपर जाते हो तो वहां से भी आप उसको ऑफ या ऑन ऑफ कर सकते हो। टू वे वायरिंग में आप कहीं से भी ऑन और कहीं से भी ऑफ कर सकते हो। तो इस कंडीशन में आप इसकी वायरिंग कर सकते हो। इसकी वायरिंग से क्या होगा दोस्तों, जब आप ये हमारे पास एनओ बटन है तो आप जगह जगह एनओ बटन लगा देते हो। जैसे आप टू वे वायरिंग में कैसे बटन लगाते हो, दो, एक नीचे एक ऊपर, तो आप उसी प्रकार से दो बटन लगा दोगे। लेकिन मैंने यहाँ पर आपको चार बटन से बताया, तो आप जब बटन दबाओगे तो कुछ टाइम के लिए यहाँ पर आपको timer का साइन दिख रहा होगा, जितने जितने पे आप timer को सेट करोगे तो उसी टाइम तक ये हमारा ये timer के थ्रू हमारा बल्ब चालू रहेगा। और जब ये हमारा timer पूरा हो जाएगा, यानी उसकी टाइमिंग हमने जितनी सेट करी है वो अगर पूरी हो जाएगी तो उसके बाद में हमारा ऑटोमेटिक ये हमारा लोड कट आउट हो जाएगा। तो इसकी वायरिंग किस प्रकार से होगी तो हम इस वीडियो में इसकी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसे हमने यहां पर मान लिया हमारा ये फेस हो गया, ठीक है दोस्तों, और ये हमारा न्यूट्रल हो गया, ये हमारे मेन एमसीबी है, यहाँ से हमारा फेस हो गया, ये न्यूट्रल हो गया, ये हमारा एक बल्ब है और ये हमारे चार एनओ पॉइंट है जो हमारा आप बोरिंग वगैरह को स्टार्टरों में यूज किया जाता है वहां से भी कर सकते हो। अगर आप ऑफिस वगैरह में अगर ये इसकी वायरिंग कर रहे हो तो आप एनओ बटन यूज करें, इससे क्या होगा दोस्तों, आपकी ये जो वायरिंग होगी वो कुछ हटके दिखेगी और अच्छी लगेगी। और अगर आप इसको मकानों में यानी सिंगल फेस में आप, आपके कोई मकान में यूज कर रहे हो तो आप वहां पर आप घंटी स्विच भी यूज कर सकते हो, क्योंकि घंटी स्विच में भी दोस्तों एनओ पॉइंट के जैसा ही काम होता है। तो चलिए हमने यहाँ पर हमने यहाँ पर फेस ले लिया और यहाँ पर हमारा न्यूट्रल हो गया है। तो अब क्या करेंगे, हम यहाँ से फेस निकालेंगे और फेस को हम क्या दे देंगे, timer के पी पॉइंट पे यानी फेस पॉइंट पे दे देंगे, ठीक है। उसके बाद हम हमारा ये जो न्यूट्रल हो गया, ये न्यूट्रल को हम क्या करेंगे, यहाँ से निकालेंगे और इसको हम यहाँ पर timer के न्यूट्रल पॉइंट पे कनेक्ट कर देंगे। इसकी हम वर्किंग प्रोसेस भी बताएंगे ये किस प्रकार से काम करेगा, ठीक है दोस्तों। तो आप वीडियो के साथ बने रहिए। यहां से हमने कनेक्ट कर दिया। अब हम क्या करेंगे, यहां से न्यूट्रल पॉइंट को हम क्या करेंगे, यहां से बल्ब को सीधा ही दे देंगे। उसके बाद में हमारे जो बल्ब का दूसरा पॉइंट होगा उसको हम क्या करेंगे, यहां से हरा कलर यूज कर लेते हैं हम यहाँ से, और इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से सीधा चार नंबर पॉइंट पे दे देते हैं। तो बल्ब की वायरिंग यहाँ से कंप्लीट हो चुकी है। अब क्या करेंगे हम यहाँ से जो हमारा न्यूट्रल पॉइंट है, हमने यहाँ क्या किया, न्यूट्रल पॉइंट को हम यहाँ से उठाएंगे और इनको हम एनओ पॉइंट पे दे देंगे और इसको हम क्या करेंगे, सभी एनओ पॉइंट पे ऐसे शॉर्ट कर देंगे, यानी इनको पैरेलल शॉर्ट कर देंगे। इसके बाद में क्या करेंगे, यहां से भी हम इसको ऐसे सभी को शॉर्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहां से इधर वाला पॉइंट लेंगे और इसको हम यहां से तीन नंबर पॉइंट पे शॉर्ट कर देंगे। इस तरह से ये हमारी वायरिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब ये वर्क किस प्रकार से करेगी, तो इसमें आपको टोटल तीन ऑन ऑफ ऑटो और ऑफ तीन आपको यहां पर कंडीशन मिलती है। तो मैं आपको बता देता हूं, जैसे हमारा यहां पर ये ऑन पॉइंट है, तो ऑन पॉइंट पे जब हम हमारा स्विच आता है, यहां पर एक स्विच आता है इसका, जैसे आपको ऊपर कर दोगे यानी ऑन पॉइंट पे कर दोगे, इससे क्या होगा दोस्तों, आपका ये बल्ब परमानेंटली चालू रहेगा, यानी timer हमारा सीधे सप्लाई दे देगा और ये ऑटोमेटिक बंद नहीं होगा, ऑन कंडीशन में ये हो जाएगा। और जब आपको इसको ऑफ कंडीशन में कर दोगे यानी यहां कर दोगे, तो इस कंडीशन में क्या होगा दोस्तों, आपका ये timer ऑफ हो जाएगा, यानी आप बटन दबाओगे तो, तो भी हमारा ये लोड चालू नहीं होगा। और जब आप इसको ऑटो कंडीशन में कर दोगे तो क्या होगा दोस्तों, इसमें से जब आप बटन दबाओगे, जैसे हमने यहाँ पर बटन दबा दिया, तो इससे क्या होगा, जब आप इसको जैसे पांच सेकंड पे सेट किया हो, तो जब आप बटन दबा के छोड़ देंगे तो पांच सेकंड बाद में ये हमारा जस, जैसे बटन दबाया उसके बाद में हमारा यह बल्ब चालू हो जाएगा। बल्ब चालू किस प्रकार से होगा, क्योंकि न्यूट्रल पॉइंट हमने यहाँ से डायरेक्ट कर दिया और फेस पॉइंट हमने यहाँ दिया इसका, तो हम जब बटन दबाएंगे तो हमारा ये यहाँ से एनसी बन जाएगा, ये हमारा पॉइंट एनसी में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ से हमारा फेस ऐसे निकल के जब तक जहां जहां तक हमने ये से timer सेट किया, जैसे हमने पांच दस पे सेट कर लिया, दस सेकंड पे सेट कर लिया, वहां तक हमारा ये सॉरी दस मिनट पे सेट कर लिया, तो वहां तक हमारा ये बल्ब चालू रहेगा और हमारा फेस पॉइंट यहाँ से कनेक्ट रहेगा और ये हमारा बल्ब चलता रहेगा। जैसे ही टाइमिंग पूरा होगा तो यहाँ से हमारा ये एनसी पॉइंट कट जाएगा और यहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाएगा और ये हमारा पॉइंट ऑफ हो जाएगा। जब आप इसको ऑफ कंडीशन में कर दोगे फिर से हमारा ये timer हमेशा के लिए ऑफ हो जाएगा। इसको आपको ऑन कंडीशन यानी ऑटो कंडीशन में ही रखना पड़ेगा। इससे क्या होगा दोस्तों, जब आप जैसे एक अपने जैसे आपके मकान में अगर पांच कमरे हैं या चार कमरे हैं तो हर एक कमरे में आप अलग-अलग ये एनओ पॉइंट दे दोगे, जिससे आप जब बटन दबाओगे, आप जैसे आपको अगर तेखाने में जाना है तो आप तेखाना में यूज कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर अगर दमदमे में ये वायरिंग यूज करते हो तो आप हर एक कमरे में ये पॉइंट दे दोगे, जिससे अगर कोई भी व्यक्ति को अगर दमदमे में या छत पे जाना होगा तो आप क्या करोगे, इस बटन को वहीं से ही दबा दोगे। जैसे अगर आप आपको 10 मिनट का टाइमिंग सेट है तो आप ऊपर जाके अपना काम निपटा के वापस आ सकते हो। जब तक ये आपको ऑफ करने की कंडीशन, ऑफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसकी वायरिंग इस प्रकार से होगी। तो ये staircase timer wiring है, आप इसको एक बार अपने ए, मकानों में अगर आप सिंगल फेस का फिटिंग करते हो तो आप एक बार यूज जरूर करें, आपको बहुत इसका बेनिफिट मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि हम ऐसी और वीडियो बनाए तो आपके पास इसकी इंफॉर्मेशन आए। इसके लिए आप बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय दोस्तों।